हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rekool-It कैप्सूल के बारे में, जो कि इस कैप्सूल का इस्तेमाल गैस की समस्याओं के साथ साथ इसे और भी मल्टीपल पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Rekool-It कैप्सूल के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Rekool-It कैप्सूल, जो कि 15 कैप्सूल की पैकिंग होती है, 270 से 280 रुपये के प्राइस में बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। मैक्लोइड्स कंपनी की बनाई हुई यह मेडिसिन है। अब बात करते हैं Rekool-It कैप्सूल में क्या क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें आपको दो तरह के इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाते हैं। पहला कॉम्बिनेशन है रेबिप्राजोल, जो कि हर एक कैप्सूल में आपको 20 एम जी अवेलेबल हो जाता है। दूसरा कॉम्बिनेशन है इटोप्राइड, जो कि हर एक कैप्सूल में आपको डेढ़ सौ एम जी मिल जाता है। अब इन दोनों कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, तो पहला कॉम्बिनेशन है इटोप्राइड, जो कि एक तरीके का प्रोकाइनेटिक ड्रग्स है। इसके साथ ही साथ एंटी फ्लुएंट क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा डिस्पेप्सिया के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है। अपच की समस्या होती है किसी भी कारण से हो। इसके साथ ही साथ अफरा बनने की समस्या होती है, ऐसा महसूस होता है कि बुलबुला जैसा पेट में बन रहा है, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा छाती में जलन होने की समस्या होती है, भूख नहीं लगता है, गैस्ट्रोपैरेसिस जैसी समस्याओं में इटोप्राइड का इस्तेमाल किया जाता है। इनके यह बेनिफिट होते हैं। इसके साथ ही साथ जो अगला कॉम्बिनेशन है रेबिप्राजोल, जो कि एक तरीके का प्रोटोन पंप इनहिबिटर है, जो कि बहुत ज़्यादा इस्तेमाल antacid, anti reflux, anti ulcerative और प्रोटॉन पंप इनहिबिटर जैसे क्लास से बिलोंग करने वाले और यह सभी प्रॉपर्टी पाई जाती हैं रेबिप्राजोल में, जो कि इसका इस्तेमाल एसिड रिफ्लक्स की समस्या में किया जाता है। G E R D gastro oesophageal reflux disease में इस्तेमाल करते हैं, जो कि खट्टी डकार, ऐसा महसूस होना कि गले तक खाना पहुंच गया या बहुत ज़्यादा जलन महसूस होता है, छाती में जलन होती है, या पेप्टिक अल्सर होता है या इंटेस्टाइनल अल्सर होता है, किसी प्रकार की छाले होते हैं, तो उन सभी कंडीशनों में इसे दिया जाता है। यह दोनों ही मेडिसिन का कंबाइन करके काफ़ी अच्छा इफेक्ट देने का काम करती हैं और पेशेंट को काफ़ी राहत मिलता है। इसे गैस के अलावा और भी मल्टीपल पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, इनके यह फ़ायदे होते हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज होता है, तो इस दवा का डोज आप इसे दिन में एक से दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। इस दवा का इस्तेमाल आप खाली पेट करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा फ़ायदा मिलता है। इसके साथ ही साथ इस दवा का डोज भी डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, हेल्थ की कंडीशन क्या है और आप इसे किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज का कन्फर्मेशन होता है। इसीलिए आप इस दवा का इस्तेमाल और इसका डोज का कन्फर्मेशन डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर की सलाह के बाद करें, जिससे आपको किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो। इस दवा का इस्तेमाल किसी के बताए जाने पर आप इसे बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, चक्कर आना, भूख न लगना, पेट में दर्द होना, त्वचा में लालीपन आ जाना, चक्कर आना जैसी समस्याएं देखने को मिल सकती हैं, पर यह बहुत ही रेयर केस होता है। बात करें किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन का कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें। करते हैं तो डॉक्टर की सलाह और देख रेख में इस्तेमाल करें। तो यही था Rekool-It कैप्सूल के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.